हेलो इंजीनियर्स, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले कि बीम पर लैप कहां पर आते हैं, उसके जोन्स कौन से होते हैं और हमको किस तरह से लैप प्रोवाइड करना चाहिए। जैसा कि आपने मुझसे डिमांड किया था कि जो मैंने कॉलम का वीडियो बनाया है लैप जोन पर, उसका भी लिंक मैंने आई बटन पर दे दिया है। तो आपकी डिमांड थी कि सर बीम के बारे में बताइए, तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले, अंत तक देखिएगा, आपको बहुत सारी यूजफुल डिटेल समझ में आने वाली है। सबसे पहले हमको ये समझना है कि बीम या तो कंटिन्यूस हो सकती है या फिर सिंगल होगी। तो हम एक एग्जांपल ले रहे हैं कि कंटिन्यूस बीम जब होती है जहां पर लेंथ 12 मीटर है, उससे ही बहुत ज़्यादा होती है, और हमको उसकी स्ट्रेंथ प्रॉपर बनाने के लिए, उसको आगे कंटिन्यू करने के लिए अलग अलग जगह लैब देना होता है, तो वहाँ पर हम किस तरह से प्रोवाइड करेंगे। यहाँ पर हम ये समझते हैं कि एक ये कॉलम हो गया हमारा सपोर्ट हम समझते हैं, और यहाँ पर एक कॉलम ये हो गया। क्लियर है। अब ये बीम कंटिन्यू चलती हुई आ रही है, तो हम यहाँ पर एक एग्जांपल समझते हैं कि लैब किस तरह से देंगे। तो यहाँ पर देखिए, इस बीम का जो क्लियर जोन है, इस पॉइंट से लेकर इस कॉलम के जो क्लियर स्पान है इस बीम का, वो है सिक्स मीटर फॉर एग्जाम्पल हम ले लेते हैं। क्लियर। तो अभी छः मीटर में जब एक कंटिन्यू होकर आएगी तो लैप ऊपर जोन और नीचे जोन में किस तरह से देना है। जैसा कि पहले के वीडियोस में मैंने आपको बताया है कि यहाँ पर जो सेंटर पार्ट है, देखिए जैसे फॉर एग्जांपल जब इस पर लोड लगेगा, यूडीएल यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, अब देखो यहाँ पर मैं ना यूडीएल लगा रहा हूँ प्रॉपरली, क्लियर है। अब देखो फॉर जैसे ये लोड लगेगा तो आप देख रहे होगे, देखो बीम कहाँ जा रही है, नीचे की ओर जा रही है। क्लियर। तो इसका मतलब ये होता है कि जब भी हमारा लोड जब बीम के ऊपर लगता है तो सेंटर पार्ट पर ही नीचे की ओर जा रही है। देखिए आप यहाँ पर देखिए नीचे की ओर जा रही है। क्लियर है। तो यहाँ पर सैगिंग मूवमेंट आ रहा है यहाँ पर। क्लियर। लेकिन जैसे ही हम एंड पोर्शंस की बात करें तो यहाँ से सपोर्ट्स क्या हो रहे हैं, ऊपर की तरफ उठ रहे हैं, जैसा आप देख रहे होंगे ये नीचे जाएगा तो ये ऊपर की ओर आ जाएगा। तो यहाँ पर जो हमारा सेंटर जोन होता है, यहाँ पर हमारे दो जोन है। क्लियर। ये न्यूट्रल एक्सिस हो गया बीच में, इसके नीचे टेंशन जोन और उसके ऊपर कंप्रेशन जोन। अब जैसे ही यहाँ पर मैं लोड लगाऊंगा तो ये बीम नीचे से टेंशन पर आएगी। इसका मतलब कि जो सेंटर पार्ट होता है बीम का, उसमें जो बॉटम की मेन बार होती है उस पर लैप नहीं आता है। सेंटर पॉइंट पे हमेशा ध्यान दीजिएगा। ये इस बीम का सेंटर पॉइंट ये हो गया बॉटम का, क्लियर, सेंटर पॉइंट हो गया। अभी सेंटर जोन में कभी भी लैप नहीं आएगा, बॉटम मेन की बात कर रहा हूं अभी मैं, क्लियर। तो जैसे कि मैं देखता हूं कि 6 मीटर मेरा क्लियर स्पान है, जो भी आपके बीम का क्लियर स्पान होगा उसको आप चार भाग में डिवाइड कर दीजिए, एल बाय फोर, उसको चार भाग में डिवाइड कर दीजिए, टोटल लेंथ डिवाइडेड बाय चार। तो 6 मीटर को अगर मैं L by four, L by four, L by four और एल बाय फोर में डिवाइड करूंगा तो मेरे पास आता है 1.5, 1.5, 1.5 और 1.5। तो यहाँ पर यह चीज़ क्लियर है कि इसके सेंटर पार्ट पर बॉटम पर स्टील नहीं लगेगा लैप के केस में। तो फिर ये लैप कहाँ होगा? ये लैप होगा आपका हमेशा जो भी सपोर्ट होता है, यहाँ पर ये सपोर्ट और यहाँ पर ये सपोर्ट, इस सपोर्ट से कुछ डिस्टेंस की दूरी पर, क्लियर, इस चीज़ को ध्यान देना। अब ये दूरी कितनी होती है? ये दूरी होती है टोटली आपकी जो भी आपकी बीम की डेप्थ होगी, एज पर IS code में ये सारी डिटेल्स आपको बता रहा हूँ। जो भी आपकी बीम की डेप्थ होगी, मान लेते हैं थ्री हंड्रेड एम एम बीम की डेप्थ है, क्लियर।
तो इफेक्टिव डेप्थ इनटू टू हमको करना होता है इस फेस से छूट कर जो भी लैप डिस्टेंस आएगा। तो इसकी डेप्थ है 300, इफेक्टिव डेप्थ निकालना यानी कि टोटल 300 माइनस नीचे का कवर 25 माइनस जो आपकी डाया ऑफ बार है, यहाँ पर फॉर एग्जांपल हम 16 mm कंसिडर कर रहे हैं बीम के केस में जो हमारा डाया लग रहा है, तो 16 का आधा तो मेन बार के सेंटर तक पहुंचना है। 300 माइनस बॉटम का cover minus half dia of main bar, तो हमारा आंसर आएगा टोटली इंटू टू करने के बाद 534 mm, यानी कि इस कॉलम के फेस से 534 mm यहाँ तक छूटने के बाद यहाँ इस जोन में भी लैप नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि ये जो जंक्शन पॉइंट हो गया यहाँ पर मैक्सिमम शियर जनरेट होता है, तो इस शियर के वजह से इसका इफेक्ट इस 534 mm तक रहेगा, इसी वजह से यहाँ पर भी लैप हमको प्रोवाइड नहीं करना है। इस 534 के बाद का जो डिस्टेंस आता है सेंटर से हट के यहाँ पर और यहाँ से 534 जो बीच का डिस्टेंस बचेगा आपको, वहाँ पर हमको बॉटम मेन बार पर लैप प्रोवाइड करना होता है। क्लियर? अब इसके टॉप बार के बारे में बात करते हैं कि जो टॉप की मेन बार है वहां पर हमको लैप कहां प्रोवाइड करना है। तो जैसे ही यहां पर सैगिंग मूवमेंट आएगा, जैसे ही बीच में, तो टेंशन तो नीचे यहां पर आ रहा है लेकिन ऊपर कंप्रेशन आ रहा है, ऊपर टेंशन किसी भी तरह का इफेक्ट नहीं है, तो जो इसका मैक्सिमम बेंडिंग मूवमेंट जोन है वो नीचे की ओर था। क्लियर? तो यहाँ हमारा ऊपर के पार्ट में किसी भी तरह का इफेक्ट नहीं होता। तो जो टॉप की मेन बार्स होती हैं उसको हमेशा हमको बीम के सेंटर पर ही लैप करना चाहिए। क्लियर है? अब बात करते हैं कि लैप डिस्टेंस कितना होता है। तो लैप डिस्टेंस कभी भी किसी भी केस में development length से कम नहीं होना चाहिए, वो उससे ज़्यादा ही होना चाहिए। क्लियर है? तो हम बेसिकली जो जनरली साइट पर बनाते हैं लैप बीम में भी, वो भी हम 50D ही कंसिडर करके आगे काम करते हैं। और हमेशा एक चीज़ है, जो भी आपका development length है जो ड्राइंग पर गिवन है उसमें क्लियरली मेंशन भी होता है, और फॉर्मूले की हेल्प से जो मैंने पुराने वीडियोस में बताया है कि किस फॉर्मूले की हेल्प से हम development length कैलकुलेट करते हैं, तो वहां से भी जो development length आता है lap length कभी भी उससे कम नहीं होना चाहिए। क्लियर है? अब जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है that is जो भी आपके रिंग्स होते हैं। क्लियर? रिंग में आपको एक चीज़ का जो खास ध्यान रखना है वो ये ध्यान रखना है कि कभी भी आपको जो स्पेसिंग है, जो भी लैप जोन्स हैं और जो स्टीरप्स की स्पेसिंग 150 mm से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, वो 150 mm या उससे कम ही स्टैंडर्डाइज्ड स्पेसिंग है जो कि IS code पर क्लियरली मेंशन की गई है। तो इन खास चीज़ों का, खास बातों का आपको ध्यान रखना है बीम पर लैप देते हुए। यहाँ पर भी जो साइड से हमको छोड़ के लैप देना है और इस सेंटर से छूट के लैप लगेगा बॉटम में, और जो हमारा मेन लैप जोन आएगा टॉप मेन बार्स के लिए वो आएगा प्रॉपरली हमारे सेंटर पार्ट पर। इससे रिलेटेड और भी बहुत इंपॉर्टेंट डिटेल्स है, अगर आप जानना चाहते हैं तो नीचे यस कमेंट ज़रूर करिएगा, जो कि IS code के रेफरेंस है, वो आपके लिए मैं एक और वीडियो लेकर आऊँगा जो कि आएगा नेक्स्ट मंडे को मॉर्निंग पर साढ़े नौ बजे। अगर आप चाहते हैं उस IS code की स्पेसिफिकेशन से पूरा इस डिटेल को समझना तो नीचे येस कमेंट ज़रूर करिएगा। और भी अगर आप चाहते हैं कि मेरे साथ प्रॉपरली बार बेंडिंग शेड्यूल के साथ साथ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट कोर्सेज जैसे कि estimation, quantity survey, rate analysis, billing, contract and tendering, पूरे प्रैक्टिकल हैवी पार्ट्स, तो जरूर कॉल करिएगा nine triple one double zero one two three four पर। तीन महीने की ऑनलाइन ट्रेनिंग करके आप ये सारी की सारी चीज़ें सीख सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ तीन महीने की ऑनलाइन ट्रेनिंग। यहाँ पर आपको हर एक तरह की फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल करवाई जाती हैं। और इतना ही नहीं, अगर आप एक ट्रेनिंग कंटिन्यू करते हैं तो आपको यहाँ पर और भी सॉफ्टवेयर्स के courses free of cost provide किए जाते हैं, जैसे कि आर्किटेक्चरल सॉफ्टवेयर्स में अगर मैं बात करूँ AutoCAD, Revit, three D S Max और गूगल स्केचअप। स्ट्रक्चरल सॉफ्टवेयर्स में बात करूँ तो स्टैड प्रो एंड ई टैप्स, और उसी के साथ साथ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के सॉफ्टवेयर्स में बात करूँ तो M S P N, Primavera भी आपको अवेलेबल किया जाता है। लेकिन तीन महीने की प्रैक्टिकल ऑनलाइन ट्रेनिंग में आपको पूरे प्रैक्टिकल सिखाए जाते हैं और ये सारे सॉफ्टवेयर्स आपको फ्री एड ऑन दिए जाते हैं। तो अभी कॉल करिए नीचे दिए गए नंबर पर nine triple one double zero one two three four और अपनी ट्रेनिंग को कंटिन्यू करिए। एक बार कॉल ज़रूर करिएगा, क्योंकि कॉल करने से हो सकता है आपके बहुत सारे डाउट्स और बहुत सारी क्वेरीज सॉल्व हो जाएं। और इंजीनियर, जैसे कि आप सभी को पता है और आप जानते भी कि जो लाइफ टाइम वैलिडिटी का कोर्स है जो CivilGuruji प्रोवाइड कर रहा था वो चार जुलाई से बंद होने जा रहा है। उसके बाद वो लिमिटेड टाइम वैलिडिटी होगी। अगर आप चाहते हैं लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ ये पूरी की पूरी ट्रेनिंग करना तो, तो बिल्कुल इसके लिए कॉल करिए nine triple one double zero one two three four पर, ताकि आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी का ऑफर चार जुलाई से पहले आपको प्रॉपरली मिल पाए। सो इंजीनियर्स, हम मिलते हैं और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के साथ। कमेंट सेक्शन सिर्फ और सिर्फ आपका ही है, कमेंट जरूर करिए, इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप नए आए हैं तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।